एक था कौवा। कौवा बच्चों कैसे बोलता है? काव काव काव। एक थी चिड़िया। चिड़िया बच्चों कैसे चहकती है? चू चू चू। चिड़िया का घर था मोम का और कौवे का घर बना था गोबर का। एक दिन बहुत तेज बारिश हुई। उस बारिश में कौवे का गोबर का घर बह गया। वह चिड़िया के घर पर गया और उसका दरवाज़ा खटखटाते हुए बोला, चिड़िया दीदी चिड़िया दीदी, बारिश में मेरा घर बह गया है, क्या मैं तुम्हारे घर में आ जाऊँ? तो चिड़िया बोली, नहीं नहीं मेरी कौवे भैया, नहीं नहीं मेरी कौवे भैया, मैं अभी अपनी बच्ची को नहला रही हूँ, तुम थोड़ी देर बाद आना। कौवा वहाँ से उड़ कर चला गया। फिर थोड़ी देर बाद चिड़िया के घर पर आया और बोला, चिड़िया दीदी चिड़िया दीदी, मैं तुम्हारे घर के अंदर आ जाऊँ? चिड़िया बोली, नहीं मेरी कौवे भैया, नहीं मेरी कौवे भैया, मैं अभी अपने बच्चे को दूध पिला रही हूँ, तुम थोड़ी देर बाद आना। कौवा उड़ गया। फिर थोड़ी देर बाद आया और कौवा बोला, चिड़िया दीदी चिड़िया दीदी, क्या मैं तुम्हारे घर में आ जाऊँ? चिड़िया दीदी चिड़िया दीदी, क्या मैं तुम्हारे घर में आ जाऊँ? चिड़िया बोली, नहीं मेरे कौवे भैया, नहीं मेरे कौवे भैया, मेरे बच्चे को सोने का समय हो गया है, वह सो रहा है, तुम थोड़ी देर बाद आना। इस बार कौवे ने चिड़िया की बात नहीं मानी, क्योंकि उसे चिड़िया के घर से खिचड़ी पकने की सुगंध आ रही थी। चिड़िया ने दरवाज़ा खोला, कौवा अंदर आया और सीधे जहाँ खिचड़ी की बर्तन रखी हुई थी वहाँ बैठ गया और जैसे ही खिचड़ी खाने के लिए आगे झुका तो पीछे उसकी पूंछ में आग पकड़ ली, उसे जलन होने लगी और वहाँ से वह भाग उड़कर कहने लगा, चिड़िया दीदी की खिचड़ी खाई, चिड़िया दीदी की खिचड़ी खाई, पूँछ को लग गई आग। चिड़िया दीदी की खिचड़ी खाई, पूँछ को लग गई आग। इसलिए बच्चों, हमें इस कहानी से यह सीख मिलती है कि हमें किसी से ज़बरदस्ती नहीं करनी चाहिए।